तदुपरांत शिवाग्या से ब्रह्मा ने पंच तत्वों से स्रिष्टी रचना का कार्य प्रारम्ब किया। सर्वप्रथम उन्होंने उर्द्व आकाश में स्वर्ग लोग की उत्पत दिकी। स्वर्ग लोग के सिंगासन पर स्वर्ग के स्वामी देवराज इंद्र के साथ उनकी सैधर्मिडी इंद्राणी शचीत हुए। साथ ही प्रकट हुए इंद्र के सायक देवतावर्थ जो अमित शक्ति के दायत थे और स्वर्ग की सुंदर अपसराए। स्वर्ग रचना के पश्चात ब्रह्मदेव ने साथ समुद्रों से घेरी सप्त द्वीब पृत्वी की रचना की ये पृत्वी परवतों व्रक्ष लताओं और जर्णों से पूर्ण थी स्वर्ग लोग तथा पृत्वी लोग की रचना के पश्चात ब्रह्मा ने पाताल लोग तथा नरक के स्थापना की पाताल लोग के साथ ही वहां रहने वाले असुरों की उत्पत्दी हुई तथ पश्चात ब्रह्माने सप्तर्श वशिष्ट मारीच अत्री अंगिरा पुलाह क्रतु तथा पुलत से प्रकट की ओड़्यू ओन्यू ओन्यू नुम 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 हो जान टति हूँ हो नम नुम हो और नमस्षिवार नमस्षिवार ये सातो रिशी मंत्रकर्ता एश्वरेवान दिव्यत रिष्टिधारी दिरगायू आदिगोरों सियुक्तु धर्म का साक्षाद कार कराने वाले तथा गोत्रों की उत्पत्ति करने वाले ऐसे साथ गुरों से परिपूर्ण थे अब नब वंडर में अपना अपना अथान ग्रहें करके विदीद्वारा निमितकारी पाला मांची sunlightि में वाल जाला है पुन उसे लां करना उम्हेबा okay काम देव तुम्हारा कारी होगा जुगलों में काम इच्छा उत्पन करना और वसंद तुम करती में सौंदर्य प्रकट करोगे थ्रिष्टी के रष्णा के लिए यहाती आवशक अंग है ओम नमस्जिवाद नाराय नाराय नारद अपने मानस परंपिता ब्रम्हाजी को प्रणाम करता आयुश्मान परवणारद तुम शेली विष्टी के परमवक के रूप में प्रसित होकर संसार में धर्म और होती का प्रचार गते हुए संसारियों की उल्जिवी समझ्याए सुझाओगे नाराय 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 ओम नमस्जिवाद तुम अधिवाद तुम मनु महाराज के नाम से चले रख में प्रसित होगे और स्रिष्टी में प्रकट होने वाली प्रथम नारी संसार तुम्हें शद्र रूपा के नाम से सदाय परमवक्त हमारे लिए क्या आक्या है परमपिता आप दोनों वैदिक तथा सनातन धर्मिक विधी के अनुसार एक दूसरे को पती पत्नी के रूप में स्वीकार करके मैं तुरी सिष्टी द्वारा प्रजोत पत्नी का कारी परमपित मेरे लिए क्या आग्या है परमदे ब्रमपिता संध्या तुम मनुष्यों में यज्यहवन की रुची जगाने इस्ट देवों तथा पित्रों के पती आराजन का माध्यम बने के लिए प्रजट हुई तुम धर्म रशी के आश्रम में इस्थान जरेंगे बने जैसे आग्या परमदेव की ओम नमस्यवाद हे सदाश्यव आपकी इच्छा से हम ब्रह्मा विश्णू उत्मन हुए सारी स्रिष्टी समष्टी प्रकट हुई आपी समस्त ज्ञान विज्ञान कलानित्य संगीत और विद्याओं के आदिश्रोगते आपके विद्याओं नियपुंता तथा संगीत साहित की प्रेणा समस्त स्रिष्टी के प्राणियों में चगाने के लिए देवी श्रूपनी एक दिर्वश्टी को पकट रहें जिसक्याओं मानों मात्त में विद्याओं बुद्धी तथा कलात संगीत पकट है स्रिष्टी के सजन करता ब्रह्मा जी आपकी तथा सदाशेव की इच्छा से मैं वीना पाणी सरस्वती आपके सन्मुक प्रकट हुई हूँ मेरे लिए क्या आग्या है हे महादेवी सरस्वती इस स्रिष्टी में कला संगी यान विज्ञान एवं समस्त विद्याएं तुम्हारी उपास मासी सित्थ कुंद्धी जे क्या सही मानों का हो विद्या प्रधान करती है स्रिष्टी के स्रजना ब्रह्मा जी की इच्छा का आदर आवश्य करूंगी इस प्रकार प्रह्मा स्रिष्टी की रचना में इतने आत्म विभोर हो गए कि वे अपने मानस में उत्पन अपने पुत्र दक्ष को प्रकट करना सर्वता भूल गए तब स्वयम दक्ष ने पीडित होकर प्रह्मा को कठोर शब्दों में स्मरण कराया मुझे भी प्रकट कीज़े परमपिता आप अपने पुत्र दक्ष को उत्पन करना कैसे भूल गए परमपिता आपके मन में मेरा उत्पन होच चुका है मैं अपने बाहर आने का मार खोजते खोजते आपके चरण के अंगुष्प तक आप पहुँचा हूँ मुझे भी प्रगड़ कीजे बरंपिता, मुझे भी प्रगड़ कीजे दक्ष, मैं अपने से उत्पन, मारस पुत्री पुत्रियों को देखने में ऐसा विवोर्ड हुआ कि तुम्हारा ध्यानी देजा मेरे मानस पिता प्रह्मा जी, मैं दक्ष प्रजापती, सर प्रधम प्रकड़ होने का अधिकारी था परंतो आपने मेरे उपेक शकी, आपने ऐसा क्यों किया प्रह्मा पिता? मैं तुनी स्रिष्टी से प्रजुत्पती का ताइत, सर प्रधम मनुशत प्रुपा को पून करना है अधिव, तुम्हारा अंत में प्रकड़ होना उचित्जी है आप ही ने दो इविधान निश्चित्टिया है परंपिता, कि प्रजापती का पद्धोर प्रथम मुझे प्लाप्थ होगा अवश्चित्जी हम उस विधान के अनुजारी काये कर दे अलंतु पदोर पादक, तता प्रजापती का कर्दव तुम विभा करके ही पून कर सकोगे अर्थात, आपके कहने का तात पर ये क्या है परंपिता पहले तुम्हारा विभा, प्रजापती वेरण की पुत्री, वीर्णी से बुखा तत्पच्चा की तुम प्रजापती की लोगे जाओ, पहले ये कारी पून करो सोच क्या रहे हूं बुत्र दक्ष तुम तो प्रजापतीयों के अधर्श बनने जाए जाओ, अपना अधाय तुपून करो तुम्हारा कल्याण हो जो आगे है परंपिता ओम्हाश्यवाव और इस प्रकार सृष्टी की तीन प्रधान एवं मूल वृत्तियों में से तामसिक वृत्ति के प्रतिनिदी के रूप में दक्ष ने जन्म लेकर अंकार की वृत्ति को जन्म दिया कालांतर में अंकार की इस तुष्ट प्रवृत्ति ने विश्व की शान्ति को आहत कर शान्ति प्रिय प्राणियों को पेडिते